Hello friends, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel designpur में। तो आज मैं आपको स्लीव की डिज़ाइन दिखाने जा रही हूँ। मैंने देखिए स्लीव की लेंथ 7.5 इंच रखी है और इसकी विड्थ जो है देखिए 9 इंच है। अब इस पर मैं डिज़ाइन बनाऊंगी तो पहले 4 इंच पे हम एक मार्क कर देते हैं। तो देख लीजिए, अब मेरा ऊपर के साइड का देखिए मार्किंग है, तो ऊपर के साइड से मेरा 3.5 बच रहा है। अब 1 इंच का एक मार्किंग और करेंगे हम यहाँ से, तो 1 इंच पे देखिए सेम हम एक मार्क कर देंगे। ये मैंने मार्किंग कर दी है। अब इसका हम डिज़ाइन मार्क कर लेते हैं। तो मैंने डिज़ाइन की मार्किंग पूरा बंद कर ली है। अब इसको हम कट करेंगे। तो डिज़ाइन जहाँ से मैंने मार्क किया सेम उसी जगह से कट कर लेंगे अच्छे तरीके से। ये देखिए मैंने डिज़ाइन को पूरा cutting कर दी है। अब मैं आस्तीन का कपड़ा लिया है जो मुझे यूज़ करना है। अब इसको हम बीच से कट करके अलग अलग कर देते हैं। तो मैंने दो पार्ट में कर दिया है कपड़े को। ये देखिए मेरा दोनों पार्ट्स हैं। एक पार्ट्स हम ले लेते हैं और इसकी हम stitching कर लेते हैं, करके आपको दिखा भी देते हैं। तो ये देखिए मैंने इसको बराबर रख लिया है। अब इसको हम स्टिच करेंगे। तो पहले मैं डिज़ाइन के साइड से स्टिच कर रही हूँ। तो मेरा लेस है कपड़े पे, इसलिए मैं डिज़ाइन के साइड से स्टिच करूँ। अगर आपका लेस ना हो तो पूरा नीचे से स्टिच कीजिएगा। अब इसको हम कट कर देते हैं जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है। ये मेरा डिज़ाइन आ चुका है, इस पर हम कट्स लगा देंगे पूरा। तो मैंने देखिए पूरा कट्स लगा दिया। अब इसको हम अच्छे तरीके से पूरा उलट कर सीधा कर लेंगे। तो मैंने सीधा ये देखिए कर लिया है। अब नीचे के साइड से मुझे स्टिच करना है, क्योंकि मैंने स्टिच नहीं किया, तो बिल्कुल बराबर करते एक सिलाई लगा के इसको स्टिच करेंगे। अच्छे से बराबर कर लीजिएगा अस्तर और कपड़े को। फिर एक सिलाई लगा के हम पूरा इसकी साइड में stitching कर लेते हैं। तो ये देखिए मैंने नीचे के साइड से और पूरा stitching कर ली है साइड की। अब एक सिलाई लगा के इसको हम बराबर में पूरा ऑलराउंड stitching कर लेंगे। मैंने कम्प्लीटली पूरा स्लीव की stitching कर दी है। अब मुझे इस पर डिज़ाइन करना है, तो मैंने दोनों पार्ट्स देखिए बना लिया है कम्प्लीटली। अब इस पर डिज़ाइन करने के लिए मुझे डोरी स्टिच करनी है। तो मैंने ये कपड़ा लिया है, इसकी मैं एक पतली वाली डोरी स्टिच कर देती हूँ। डबल फोल्ड करके देखिए मैं डोरियों की स्टिच कर रही हूँ। सेम ऐसे आपको भी करना है डोरी को स्टिच। तो मैंने देखिए डोरी की stitching कर दी है। अब इसको हम कट कर लेते हैं पूरा। अब इस जो मैंने भी डोरी बनाई हुई है इसको हम उलट कर सीधा कर लेते हैं पूरा। अच्छे तरीके से डोरी को सीधा कर लीजिएगा आप भी।
ये देख लीजिए मेरी डोरी सीधी हो चुकी है अच्छे से पूरा। अब मैं ये स्लीव ले लेती हूँ और इसके ऊपर से मुझे डोरी किस तरीके से स्टिच करके डिज़ाइन करनी है आप वीडियो में देख लीजिए। बिल्कुल कॉर्नर से हम डोरी को रखते हुए पूरा स्टिच करेंगे। इसी तरीके से आप भी कर लीजिएगा। ये डिज़ाइन बहुत ही ब्यूटीफुल दिखता है, तो आप सेम ऐसे ही बनाइएगा जैसे मैं स्टेप बाय स्टेप आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। इसी तरीके से बिल्कुल डोरी के बीच से सिलाई लगाते हुए आप डोरी को अच्छे तरीके से स्लिप के साथ में जॉइंट कर दीजिएगा। तो मैंने अच्छे तरीके से देखिए पूरा जॉइंट कर दिया, ये देख लीजिए। इसी तरीके से हम दूसरा पार्ट भी इसका बना लेते हैं जैसे मैंने फर्स्ट पार्ट बनाए हैं। तो मैंने दोनों पार्ट बिल्कुल कम्प्लीटली बना दिया है। अब इस पे मुझे मोती लगानी है, तो मैं गोल्डन कलर की बड़ी वाली मोती का यूज़ कर रही हूँ, तो आप बड़ी वाली मोती लीजिएगा। अब इस पे मैं कैसे मोतियों को लगाऊंगी, तो पहले मैं मार्क कर देती हूँ दोनों पार्ट्स पे। इस तरीके से हमारा बराबर में मोती आएगा और नीचे के साइड से भी बिल्कुल बराबर में मार्क कर देते हैं। तो ये मैंने मार्किंग कर दी है पूरा, देख लीजिए। अब इसी पे मार्क के ऊपर से हम जो है मोतियों को लगा लेते हैं। तो मैं नीडल्स की सहायता से मोतियों को स्टिच करूँगी। तो कैसे हम मोती मैं लगा रही हूँ स्लिप्स पे, सेम ऐसे ही आप भी मोती लगा लीजिएगा। और इसके बाद हमारा स्लिप डिज़ाइन आगे का मैं आपको बताती हूँ, पहले आप इतना देख लीजिए। तो ये देखिए मैंने अच्छे तरीके से पूरा मोती लगा दिया है। अब यहाँ से हम लॉक कर लेते हैं बांध के धागे को, ये देख लीजिए अच्छे तरीके से एक मोती मैंने लगा दिया है। अब मैं आपको एक और मोती लगा के दिखा देती हूँ जिससे आपको ये समझ में आता रहे कैसे मैंने मोतियों को स्टिच किया है डिज़ाइन के साथ में। ये मेरी दूसरी मोती है, इसको भी हम नीचे के साइड से अच्छे तरीके से बांध लेते हैं। मैंने दोनों मोतियों को लगा दिया इस तरीके, नीचे के साइड भी देखिए मैंने लगा लिया है। और मेरी स्लीव डिज़ाइन बिल्कुल कंप्लीट है। ये कितनी ब्यूटीफुल दिख रही है, बहुत ही सिंपल सी स्लीव डिज़ाइन, आप इसको बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं। अगर मेरी ये डिज़ाइन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ Like Share कमेंट करना ना भूलिएगा। और मेरे चैनल पे पहली बार विजिट किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा इसे latest designer blouses and designer dresses देखने के लिए। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में नए डिज़ाइन के साथ। Thanks for watching, bye bye friends.